रवि किरण देशमुख जी, जो बात किशोर तिवारी जी कह रहे हैं, क्या ये वाकई में विंडिक्टिव पॉलिटिक्स हो रही है या ऐसा लगता है कि संजय राउत है या फिर नवाब मलिक है या अनिल देशमुख है, अगर इन्होंने गलतियां की हैं, अगर किसी तरीके की धोखाधड़ी की है, तो जाहिर सी बात है जो कार्रवाई तो होगी उस पर। अगर कार्रवाई होगी तो लोग कहते हैं कि भाई ये तो विंडिक्टिव पॉलिटिक्स हो रही है। रवि किरण जी, आपको अपने का अनम्यूट करें।
इसमें दो बातें हैं। एक ऐसा है कि क्या ये सारी कार्रवाइयां जो हो रही है ये नई सरकार आने के बाद ही संभव हुई है क्या? इसके पहले नहीं हो सकती थी क्या? जैसे किशोर तिवारी जी ने अभी बताया कि 2004 में उन्होंने ये फ्लैट लिया था, 2009 का कुछ वो बता रहे थे। क्या 2009 के बाद ये सारी एजेंसियां चुप क्यों बैठी? ये जो आज की घटना है उसमें जो गोरेगांव की प्रॉपर्टी है जिसका नाम है पत्रा चाल, हाँ, ये आज की घटना नहीं है, ये कई सालों से यहाँ के लोग बार-बार कह रहे थे कि म्हाडा हमारे लिए घर बनवा नहीं रही है, इन्होंने कहीं बाहर काम दिया है, वो बिल्डर जो है हमारा घर नहीं दे रहा है हमको।
हम्म।
क्या ये 2022 में ही हुआ था क्या? अब ये कहेंगे कि 2018 में हमने केस दर्ज किया है, क्या 2018 की घटना है क्या ये? उसके पहले भी यहाँ के लोग बार-बार ये कह रहे थे कि हमको घर नहीं मिल रहा है। घटनाएं बहुत पुरानी है, एक्टिविज्म जिसे हम कहते हैं, ये कार्यान्वयन जो हुआ है ये अभी-अभी शुरू हुआ है, तो लोगों को ऐसा लगता है कि घटनाएं पुरानी है। क्या 10-15 साल 20 साल पहले ईडी नहीं थी क्या? क्या 10-15 साल पहले ऐसे कोई कानून नहीं थे कि जिसके तहत, जिसके अंदर, जिसके आप, जिसका उपयोग कर कर आप कोई कार्रवाई नहीं कर सकते थे क्या? कर सकते थे, करना जरूरी था, लेकिन किया नहीं गया। क्या फिर लोगों को ऐसी मन में आशंका है या उनके मन में ऐसा संदेह लग रहा है कि क्या आप ऐसी स्थिति का इंतजार कर रहे थे कि अभी की स्थिति जो है महाराष्ट्र में राजनीतिक स्थिति कि जिसमें शिवसेना ने अपने अपने तरीके से सरकार बनवाई है, क्या इस, इस मौके का इंतजार था कि हमारे खिलाफ अगर आप चले जाएंगे तो हम सारी कच्ची ये जो फाइलें हैं निकालेंगे और कार्रवाई करेंगे? लोगों के मन में ये शंका है। कार्रवाई करने में मुझे नहीं लगता कि इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी जो है, ईडी हो या सीबीआई हो, उसके विरोध में जानबूझकर कोई बात नहीं करेगा। अगर उनको लगता है तो जरूर कार्रवाई होनी चाहिए, अगर उनके पास पर्याप्त सबूत है।
रवि किरण जी, क्या इसमें क्या इसमें क्या इसमें संजय राउत की पत्नी का कोई इन्वॉल्वमेंट दिखाई पड़ रहा?
हाँ जी, हाँ, वो आ, ये जो उन्होंने ट्रेल निकाला है, जो जो ये जो है जाता है पैसे का लेन देन का, उसमें इनका ये कहना है ईडी का कि प्रवीण राउत, प्रवीण राउत की पत्नी माधुरी राउत और माधुरी राउत और वर्षा राउत, ये कनेक्शन कहीं जुड़ता हुआ जा रहा है, ये कड़ियां जुड़ती जा रही है, इसीलिए वर्षा राउत का नाम आ गया और उनका जो जो घर है दादर का, वहां वो वहां तक आ गया है। तो आपने जो पहले ये बताया था कि ये जो राज, इसके पीछे राजनीति क्या है? मैं तो बताता हूं कि दादर का अगर आप नाम लोगे तो दादर में कोहिनूर टावर भी बन रहा था।
हम्म।
कोहिनूर मिल की प्रॉपर्टी शिवसेना भवन के सामने है, जिसकी लागत, जिसकी बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है।
जी।
तो क्या उसमें राज ठाकरे का कभी नाम नहीं आया था क्या? क्या उस ईडी की कार्रवाई की आज क्या स्थिति है? फिर बार बार ये सवाल उठते जाते हैं कि फिर कुछ लोगों के बारे में कार्रवाई सख्ती से नहीं होती है और कुछ लोगों के बारे में सख्ती से कार्रवाई होती है, तो क्या इसमें राजनीति नहीं है क्या? तो इसमें ये सारे सवाल पैदा होते हैं। आशुतोष।
ठीक है।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।